तो नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका TGT PGT art के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। साथियों, एक बड़ी अपडेट थी और सोचा इस पर वीडियो बना दूं और आप लोगों को जानकारी दे दूं कि एक vacancy है और इसमें अगर आपकी योग्यता कंप्लीट है तो आपको अप्लाई करना चाहिए। बहुत ही अच्छा अवसर है। सब कुछ इसमें हम डिस्कस करेंगे, कितनी वैकेंसीज है और योग्यता, सबसे बड़ी चीज़ है कि योग्यता किसके पास है और कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है उसको हम सबसे ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता वो है, वो ये है कि जो इसकी ओपनिंग डेट है, और इसकी ओपनिंग डेट है आठ फरवरी दो हज़ार चौबीस, यानी कि जिस दिन मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ये इसकी ओपनिंग डेट है, यानी कि आज से जो है ये फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा आठ फरवरी दो हज़ार चौबीस से। और इसका जो क्लोजिंग डेट है एप्लीकेशन का, ये आठ मार्च दो हज़ार चौबीस को रात्रि बारह बजे से पहले आपको भर लेना है, तो आपका फॉर्म जो है सबमिट माना जाएगा। तो टाइमलाइन आपको याद रखना, अगर भरना है तो ये टाइम पीरियड आपको याद रखना है, इसके बीच में ही आपको अप्लाई करना है, ठीक है ना। और आपको पता है कि ये Delhi subordinate service selection board का जो है एक तरीके से विज्ञापन है, जिसको आप dssb साठ में कहते हैं, ठीक है ना। अब इसमें हम लोगों को बात करना है कि कला अध्यापक को लेकर के कितनी वैकेंसीज हैं और उसमें योग्यता क्या है, किस उम्र तक लोग अप्लाई कर सकते हैं और इसके अलावा वेतन क्या है, इन सब चीज़ों पर हम लोग बात करेंगे, ठीक है ना। अगर आप इस विज्ञापन पर नज़र डालें तो इसका नाम जो रखा गया है वो है trained graduate teacher and drawing teacher, ठीक है ना। तो इस विज्ञापन का नाम ही क्या है, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर, यानी कि टीजीटी एंड ड्राइंग टीचर, ये इसका नाम रखा गया है। अब हम लोग वैकेंसीज पर ध्यान देते हैं कि वैकेंसीज कितनी कितनी के सब्जेक्ट में। तो हमें सब पर भी बात नहीं करनी क्योंकि हम कला पर भी फोकस कर रहे हैं, तो बाकी पर हम ध्यान नहीं देंगे। बाकी अगर किसी अदर जो है सब्जेक्ट के स्टूडेंट इसको देख रहे हैं तो वो अपने हिसाब से इसको देख सकते हैं, बट अभी हमारा जो फोकस है वो कला पर है। तो हम कला वाले सेक्शन में चलते हैं, देखते हैं ड्राइंग टीचर की वैकेंसीज कितनी है, ठीक है ना। तो सबसे नीचे आपको देखने को मिलेगा ड्राइंग टीचर की जो vacancy है, यहाँ पर आप देख पाएंगे कि एक सौ छियानवे पद है जो कि जनरल के हैं और टोटल पद जो है पाँच सौ सत्ताईस है। पाँच सौ सत्ताईस टोटल पद हैं ड्राइंग टीचर के, और ये अपने आप में बहुत ज़्यादा है, ठीक है ना, क्योंकि इतने पद आपको जनरली नहीं मिलते हैं। तो पाँच सौ सत्ताईस पद जो है कला में अगर एक सब्जेक्ट में आपको मिल रहा है तो, और ऐसे सब्जेक्ट में जहाँ पर योग्यता लोगों के पास कम होती है, तो ये अपने आप में बहुत ही अच्छा अवसर है जिनके पास योग्यता है। अभी हम लोग आगे योग्यता पर डिस्कस करेंगे। तो जिनके पास योग्यता है उनको मस्टली ज़रूर से ज़रूर अप्लाई करना चाहिए और बिना देर किए हुए तैयारी में लग जाना चाहिए। और साथियों, आपको पता है कि कला विषय से आप किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, आप TGT, PGT, LT grade, DSSB, KVS किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, इनफैक्ट पीपीएससी, तो आपको बेस्ट कंटेंट आपको हमारे यहाँ मिलता है। आपको हमारे नोट्स मिल जाएंगे, स्पेसिफिक नोट्स मिल जाएंगे dssb के लिए, केवीएस के लिए, हर एग्जाम के लिए मिल जाती हैं। बाकी क्लासेस भी चलती हैं, तो उसको आप लोग हमारे चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं। अब हम लोग बात करेंगे योग्यता पर।
देखेंगे योग्यता में क्या-क्या चीज़ें हैं, क्योंकि सबसे ज़रूरी चीज़ वही है। आपने ये देख लिया कि पद की संख्या कितनी है, तो हमने आपको बता दिया कि पद की संख्या 527 है और जनरल की संख्या उन, अ, 196। ये अपने आप में ठीक-ठाक पद हैं। अब हम लोग थोड़ा स्लाइड को नीचे करेंगे और चलते हैं योग्यता की तरफ। ये पूरा नोटिफिकेशन है, अगर आप लोग चाहेंगे तो आपको ये मिल जाएगा। कमेंट बॉक्स में आप लोग मैसेज करिएगा, कमेंट कर दीजिएगा कि मुझे चाहिए तो मैं इसको उपलब्ध भी करवा दूंगा, ठीक है ना। बाकी TGT PGTArt के टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर लेंगे तो वहाँ पर भी आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा। बाकी मैं आपको सीधे ले चलता हूँ एलिजिबिलिटी पर, एलिजिबिलिटी क्या है, ठीक है ना। थोड़ा सा इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे क्योंकि यहाँ पर सब्जेक्ट वाइज सबकी योग्यताएं अलग-अलग हैं, इसलिए जो है हर सब्जेक्ट के लिए अलग से सेक्शन बना दिया गया है, ठीक है ना। तो हम लोग इसी पर आते हैं, ड्राइंग टीचर, ठीक है ना। ये आपको दिख रहा है ड्राइंग टीचर, और ड्राइंग टीचर के बारे में इस, अ, पूरी की पूरी जानकारी यहाँ पर आपको दी गई है। आप देख पाएंगे यहाँ पर, अ, डिपार्टमेंट का नाम क्या है, डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन है, और, अ, पोस्ट का नाम क्या है, ड्राइंग टीचर है, ठीक है ना। अब यहाँ पर आप देख पाएंगे जनरल के लिए 196 पद है, ओबीसी के लिए 164 पद है, एससी के लिए 45 पद है और एसटी के लिए 64 पद है। ईडब्ल्यूएस के लिए अलग से 58 पद है। टोटल पदों की संख्या कितनी है, 527 है। तो ये ओवरऑल कला के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही अच्छी vacancy है। अभी हम योग्यता की बात करेंगे, जिस योग्यता को यहाँ पर मांगा जा रहा है, बहुत कम लोगों के पास योग्यता होती है, और जिस लेवल की तैयारी मैं करवाता हूँ, अगर आपने वो तैयारी कर लिया तो निश्चित तौर पर ये 527 में एक पद आपका हो जाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है ना। अब हम लोग बात करेंगे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन पर कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, तो ज़रूरी क्या है। इसमें देखेंगे कि सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है, तो 5 ईयर डिप्लोमा इन ड्राइंग, कला में अगर आपके पास 5 साल का कोई डिप्लोमा है, या पेंटिंग मतलब ड्राइंग में है, पेंटिंग में है, या वो जो है मूर्ति कला में है जिसको स्कल्पचर आप कहते हैं, ग्राफिक्स आर्ट में है, university institute recognised by government of India, यानी कि भारत सरकार के द्वारा रिकॉग्नाइज्ड किसी भी अगर आपने इंस्टीट्यूट से ये प्राप्त कर रखा है 5 साल का डिप्लोमा, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर ये नहीं है आपके पास तो दूसरा विकल्प आपके पास क्या है, master degree in drawing and painting. अगर आपके पास एमए है, ड्राइंग एंड पेंटिंग में एमए है, then you can apply, तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और बहुत सारे स्टूडेंट के पास ये डिग्री है। तो ये आपको ध्यान देना है कि आपके पास अगर एमए है, मास्टर ऑफ आर्ट है, ठीक है ना, मास्टर डिग्री है और किसमें है, ड्राइंग एंड पेंटिंग में है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना, इसमें कोई दो राय नहीं है। बैचलर डिग्री इन ड्राइंग, ठीक है ना, तो अगर आपके पास ये भी नहीं है, यानी कि आप एमए नहीं है, दूसरा विकल्प क्या है, बैचलर डिग्री इन ड्राइंग, यानी कि अगर आपने बीए कर रखा है ड्राइंग में, तो केवल आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा painting fine art plus two years full time diploma in painting, तो अगर आपके पास कोई जो है फुल टाइम यानी कि दूरस्थ नहीं, फुल टाइम का डिप्लोमा आपके पास है फाइन आर्ट में, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। फाइन आर्ट फ्रॉम ये रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूशन, यानी कि किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से अगर आपने कर रखा है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये तो हो गया एसेंशियल यानी कि जरूरी, ये ये योग्यता आपके पास होनी चाहिए, अदरवाइज आप अप्लाई ही नहीं कर सकते हैं। बाकी डिजायरेबल यानी कि इच्छा है कि अगर आपके पास ये हो तो बेहतर है। क्या studied Hindi as a subject up to senior secondary school level, अगर ऐसी इच्छा है कि अगर जो है आपके पास आपने एक जो है इस लेवल पर अध्यापन किया है Hindi as a studied Hindi as a subject, यानी कि अगर आपने हिंदी पढ़ाई पढ़ा है जो है एक सब्जेक्ट के रूप में सेकेंडरी सीनियर सेकेंडरी लेवल पर, तो ये ठीक है, यानी कि इसकी अपेक्षा की जाती है, बट ये जरूरी नहीं है, नेसेसरी नहीं है, ठीक है ना। अगर आपके पास ऊपर की योग्यताएं हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे एक्सपीरियंस कोई नहीं मांगा जा रहा है, एसेंशियल और डिजायरेबल कोई भी एक्सपीरियंस आपसे नहीं मांगा जा रहा है। अगर बात करेंगे हम लोग पीस पे स्केल की, तो इसमें आप देख पाएंगे चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर के एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ, तो ये जो है आपको एक ठीक ठाक सैलरी यहाँ पर मिलने वाला है। बहुत ही अच्छी नौकरी होती है, आपको टीजीटी की नौकरी पता ही, बहुत ही अच्छी नौकरी होती है। और आप देखेंगे तो जो ये पद है ये ग्रुप बी का पद माना जाता है और ये नॉन मिनिस्ट्रल है और नॉन गजेटेड यानी कि गजेटेड पद नहीं है, ना ही ये मिनिस्ट्रियल पद है और ये ग्रुप बी का पद है, ठीक है ना। पे लेवल जो है वो सेवन है और यहाँ पर आप देखेंगे कोई भी आपसे एक्सपीरियंस नहीं मांगा जा रहा है। अगर हम लोग एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर ध्यान देंगे not exceeding थर्टी ईयर्स, यानी कि तीस साल से ऊपर आप नहीं होने चाहिए। अगर एज रिलैक्सेशन की आप बात करते हैं तो इसमें एक अलग से पैरा दिया हुआ है, पैरा एट, इसके हिसाब से आपको छूट मिल सकता है। अगर आप तीस से ऊपर हो गए हैं तो आपको पैरा अलग से पढ़ना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं, इसलिए हम लोग उस पर जो है ज़्यादा फोकस नहीं करने जा रहे हैं। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जिनके पास M A drawing and painting है या उनके पास B A drawing and painting है और उन्होंने कोई डिप्लोमा दो साल का कर रखा तो वो अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही कॉमन सा ये है। एमए तो मुझे लगता है कि ड्राइंग एंड पेंटिंग बहुत सारे लोगों के पास में है तो उनको अप्लाई ज़रूर करना चाहिए और बहुत ही सुनह, सुनहरा एक तरीके से अवसर है आपके लिए। काफ़ी यहाँ पर पद है, पाँच सौ सत्ताईस पद बहुत ज़्यादा होते हैं। जनरल के लगभग दो सौ पद यानी कि एक सौ छियानवे पद हैं। अब यहाँ पर एक जो बहुत ज़रूरी बात है करना कि जो टेक्निकल आर्ट के हमारे साथीगण हैं क्या वो अप्लाई कर पाएंगे। तो साथियों अगर आप यहाँ पर योग्यता को ध्यान से देखें तो यहाँ पर कोई भी ऐसी योग्यता यहाँ पर नहीं मांगी जा रही जो केवल एक साल की हो, और आपका जो टेक्निकल आर्ट है या जो प्राविधिक कला है वो आपका मात्र एक साल का होता है, तो आप इसको अप्लाई नहीं कर पाएंगे, ठीक है ना, आप इसको अप्लाई नहीं कर पाएंगे।
यहाँ पर योग्यता कम से कम ग्रेजुएशन आपके पास होना ही चाहिए, तभी आप कर पाएंगे, क्योंकि पाँच साल का डिप्लोमा है तो भी ग्रेजुएशन प्लस इसके अलावा कुछ हो जाता है। एमए अगर आपने किया तो बी आपने किया ही होगा, या बैचलर डिग्री आपके पास है तो मतलब ज़रूरी है कि ग्रेजुएशन आपका कला में होना ही चाहिए, तब आप अप्लाई कर पाएंगे। तो जो प्राविधिक कला वाले हैं उनके लिए निराशा है, वो यहाँ पर अप्लाई नहीं कर पाएंगे। बाकी जिनके पास एमए है ड्राइंग एंड पेंटिंग में, उनको मस्टली यानी कि ज़रूर से ज़रूर अप्लाई करना चाहिए और पूरे जी जान से तैयारी करनी चाहिए अगर आपको इसमें से एक पद लेना है, और मिल सकता है। बहुत ही वो बहुत ही सिंपल है, कोई बहुत कठिन बात नहीं है। मैं कह रहा हूँ कि बहुत सारे पद हैं, अगर आप थोड़ा एफर्ट लगाएंगे तो आपको ये लाभ मिल सकता है। अगर आपको कंप्लीट नोट्स चाहिए कला के तो मिल जाएंगे। अगर आपको थ्योरी पढ़नी है complete Indian ArtHistory, western ArtHistory, contemporary artist, यानी कि ओवरऑल कला, तो आप हमारे साथ जुड़ करके पढ़ सकते हैं। इन दोनों के लिए आपको संपर्क करना होगा हमारे नंबर पर छियानवे सोलह बयासी छिहत्तर छियालीस पर। दूसरा भी एक नंबर है छियासी जीरो एक सौ पचहत्तर अठहत्तर पैंतालीस, इस नंबर पर अगर आप संपर्क करेंगे तो आपको सारी जानकारी दे दी जाएगी। कंप्लीट नोट्स मिल जाते हैं, कंप्लीट टेस्ट सीरीज मिल जाती है और कंप्लीट कोर्स मिल जाते हैं, जो भी आपको चाहिए मिल जाएगा और बहुत ही बेहतरीन अंदाज में आपको हर चीज़ समझ में आएगी। बाकी चैनल को आप लोग विजिट कर सकते हैं, बहुत सारे वीडियोस पड़े हुए हैं रिवीजन के लिए, उसको भी देखिए, बहुत सारी चीज़ें आपके समझ में आएंगी। अगर कोई सवाल आपका रह गया इस वैकेंसी को लेकर के, योग्यता को लेकर के कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में अपना राय छोड़ दीजिए, हम उस पर भी वीडियो बना करके आपको जानकारी देंगे। Thank you.